सर्यू नहर राष्टी परियोजना को राष्ट को समर्पित करें बटन दब गया और बटन दबने के साथ साथ शिलापट का अनावरण सर्यू नहर राष्टी परियोजना राष्ट को समर्पित तीस लाख किसानों के सिचाई के लिए लाब का अवसर जल शक्ति से जन शक्ति का प्रारंब बहुत बहुत धन्यवाद माने निप्रधान मंत्री महुद है आपके बटन दबने के साथ ही राप्ती और सरियू बैराज के गेट खोल दिये गए हैं और प्रवाह प्रारंब हो गया है नौ नदियां जुड़कर पांच नदियां जुड़कर नौ जन पदों के तीस लाग किसानों के खेतों को सीचने के लिए बह चली है जल शक्ति से जन शक्ति का प्रारंब सर्यू नहर राश्ट्री परियोजना कैसी है आप स्क्रीन पर देख सकते हैं प्रवाहित हो रहा है जल गेट खोल दिये गए है इसी परियोजना पर एक छोटी सी फिल्म हमने बनाई है जिससे आप पूरी जानकारी पा सकें आएए देखते हैं ये छोटी सी फिल्म मर्याधा पुलशोत्तम श्री राम की जन्म भूमी भगवान बुद्ध की कर्म भूमी एवं महायोगी गुरु गुरक्षनाथ के आशिरवात से अभिसिंचित उत्तरप्रदेश का पूरवान चल क्षेत्र भारत की संस्कृतेक विरासत में अपना अलग ही स्थान रखता है पूरवान चल का ये क्षेत्र हिमालय परवच-श्रिंखला की तराई में स्थित है और यहांसे प्रबाहित होने वाली समस्थ नदियों का उधकम पहले की सरकारों द्वारा की गई उपेक्षा एवं इच्छा शक्ति के अभाव में ये परियोचना 40 सालों से अधोरी पड़ी थी। वर्ष 2014 में माननिया प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नित्रित्व में क्रिशी सिंचाई सोविधाओं के विकास हेतु देश में अभूत पूर्वकारियों की शुरुवात की कई। वर्ष 2015 में मोर क्रॉप पर ड्रॉप वहर खेत को पानी के उद्देश से प्रधानमंत्री क्रिशी सिंचाई योजना का शुभारंब हुआ जो किसानों के लिए वर्दान साबित हुई। वर्ष 2017 से पहले उत्तर प्रदेश के कई क्षेत्रों जैसे पूर्वान चल बुंदेल खंड के कई भागों में सिंचाई के अभाव में खेती नहीं हो पाती थी। किसान बदहाल और भाग्यभरों से थी। जो लोग आजकल किसानों के लिए गड़ियाली आंसु बहाते हैं उनसे आपको पूछना चाहिए कि आखिर क्यों उन्हें अपने शासनकाल में देश भर में फैली इस तरह की अधूरी सीचाई परियोजनाये उनको नजर क्यों नहीं आई। वर्ष 2017 के बाद डबल इंजन की सरकार ने किसान हितों को सर्वपरी रखते हुए वर्षों से अधुरी पड़ी विभिन्न सिंचाई परियोजनाओ पर तेजी से काम शुरू किया। उसी का परिणाम है कि 40 सालों से अधुरी पड़ी सरियो नहर राष्ट्रिय परियोजना को मात्र चार वर्षों में पूर्ण किया। पूर्व प्रधान मंत्री श्रध्य अटल बिहारी वाचपेजी के नदियों को आपस में जोड़ कर जलके इश्टितम उपयोग किये जाने के सपने को ये परियोजना साकार करेगी जिसके अंतरगत 5 नदियों को आपस में जोड़ कर सिज्जाई हितु नहर प्रणालियों क निर्मान किया गया है 9800 करोड रुपय के लागत से निर्मित इस परियोजना के अंतरगत 6600 किलोमेटर लंवी 900 नहरों का निर्मान किया गया है जिससे 6600 किलोमेटर के बड़े क्शेत्र फल में छोटे एवं सीमांत किसानों को विशेश लाभ मिलेगा और खेती की लागत मे कमी और उपज में वृध्थी होगी इसके अलावा बोनस ट्रॉप की खेती संभाव होने से किसानों को अतरिक्त लाभ होगा साथ ही इसक्षेत्र में बाढ़ के प्रकोप से भी राहत मिलेगी आज माननिय प्रधान मंतरी श्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा प्रधान मंतर की 15 लाख हेक्टेर क्रिशी भूमी को सिंचाई की सुविधा प्राप्त होगी सिंचनेन सम्रिधी भामती की मूल भावना के साथ माननिय प्रधान मंतरी श्री नरेंद्र मोदी जी की प्रेरणा एवं माननिय मुख्य मंतरी योगी आदित्यनाथ जी के अथक प्रयासों से सर प्रियो नहर राष्ट्रिय परियोजना माननिय प्रधान मंतरी जी के किसानों की आए दोगनी करने के संकल्प को पूरा करने एवं किसानों के जीवन में खुशहाली लाने में महत्वा पूरण भौमिका निभाएगी सोच इमानदार, काम दमदार